राजिस्थान के बिवाडी से पाकिस्तान गई अंजू के बारे में आए दिन चोकाने वाली जानकारी सामने आती रहती है अब सोसल मेडिया पर अंजू का नया लुक सामने आया है इन तस्वीरों में अंजू ने काला चस्मा लगा रखा है और हातों में गुल्दस्ता है तादी यह तस्वीर फेस्बुक पर अंजू विद नस्रोला के फेस्बुक पेज पर अपलोड की गई है इनमें कई तस्वीरे हैं और इसके साथ कैप्चन में लिखा गया है कि सुक्रिया, PLG और पार्क्षिती आपकी सांदार महमान नवाजी और शम्मान के लिए बहुत बहुत आबार बताते चलें पाकिस्तान गई अंजू को भारत आना था लेकिन उसके वीजा की अवधी बढ़ा दे गई है इसके बाद अंजू पाकिस्तान में घूमफिर रही है वहीं अंजू का पाकिस्तान में खैबर पक्तु नकवा में खूब खैर मक्तम हो रहा है बताया जा रहा है कि अंजू का यहां सुवागत उसके इसलाम धर्म शुएकार करने के एवज में हो रहा है बता दें कि बिवाडी की रहने वाली अंजू फेस्बुक पर प्यार के बाद पाकिस्तान पहुच गए थी वहां पर उसने अपना धर्म बदल लिया और फिर पातिमा नाम रख लिया शुरुआती नानुकुर के बाद यह भी खबरे आई कि नस्रूला और अंजू ने साधी कर ली है वहीं आपको बता दी अंजू और नस्रूला की जो तस्वीरे सामने आई है वह पाकिस्तानी बिजनिसमेन मौसीन खान की ओफिस की है यहाँ पर मौसीन खान का पार्क इस्टार ग्रूप के दफ्तर में अंजू और नस्रूला का जोरदार स्वागत किया गया है बता दें कि मौसीन वही पाकिस्तानी बिजिसमेन है जिनोंने अंजू को चैक और प्लोट दिया था उन्होंने कहा था कि अंजू के इसलाम सुईकार करने से वहे काफी जादा खुश हैं सिर्फ इतना ही नहीं मौसीन खान ने अंजू को घर बैठे सेलरी देने का भी ऐलान किया था लेकिन अब अंजू की इन तस्वीरों ने सोसल मीडिया पर धमाल मचा दिया है अब देखने वाली बात ये होगी कि अंजू भारत कब लोटती है ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रही है इन खबर के साथ